कट्नी में एक रेटाइड फौजी ने अपनी पत्नी को मौत की घाट उतार दिया और हत्या को खुदखुशी बतानी की कोशिश की लेकिन उसी की 14 साल की बेटी ने ये रास खोल दिया जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है और पुलिस आगे की यह मामना बरही थाना छेत्र के फौरेस्ट कॉलोनी का है जहां एक रेटाइड फौजी पर पत्नी के साथ मारपीट करने के बाद उसे फांसी की फंदे पर लटकाने का आरोप है और यह आरोप उसी की 14 साल की बेटी का है मृतका की बेटी ने बताया कि पापा ने मम्मी के स बाद मार पीट करने के बाद मौत के घाट उतार दिया इतना ही नहीं हत्या करने के बाद आरोपी ने घर के सारे CCTV फुटेज धिलीट कर दिये और पत्नी की शब को अस्पताल ले आया और बड़ी ही सफाई से इसे आत्मा हत्या दर्शाने की कोशिश की आक्रोशित्म रतका के माई के पक्ष के लोग आरोपी पर तूट पड़े जिसके बाद वहां मौजूद इंस्पेक्टर ने आरोपी को थाने भेज दिया अच्छा तो फांसी पापा ने लगाया किस बात को लेके कितने बज़े घटना थी हाथपिटल कौन लाया मम्मी को आप क्या कर रहे थे उस समय शॉब ओूब तॉट ऐस्ट जिसल्ड पॉट ए लोग टॉटिट इंस्पराइंस ओूट ओ लिए। अटिने अच्छी हुर्ट आरोफ या तूड़् अट लिए। जिस अप्र भाख प्यूद टीक्ट रूट तॉड स्टिय। जिए इन्स्ट अप्र टॉट इंस चरूब 410 777 11 प्रेदि हैं मेर्चिल बेस्ट्र εज़ुनिव इन वे यद्ट्रेश OLब एlingt ना कि लिए इन दुन प्रेमियर स्किल बेस्ट उनिवर्सिटी रबिन्टनाथ तेगो उनिवर्सिटी आप देख रहे हैं दखल्यू